कई सारे बच्चों की नाभिया यानी अम्बिलिकस बड़ी होती है, जिसे हम umbilical hernia के नाम से जानते हैं। खास करके ऐसे बच्चे जो कमज़ोर होते हैं, जिनका वज़न थोड़ा कम होता है या वह प्रीमेच्योर birth होता है, उनमें यह दिक्कत ज़्यादा होती है। वैसे हमारे बच्चों की जो नाभि होती है, उसके साथ अम्बिलिकल कॉर्ड जुड़ी होती है। जब बच्चा मदर के पेट में होता है, तब वह कॉर्ड मम्मी के साथ जुड़ी हुई होती है। वैसे ही यह कॉर्ड अंदर की साइड हमारे पेट के मसल्स के बीच में से एक कॉर्ड जाकर हार्ट के साथ मिलती है, जहां से मम्मी का ब्लड बच्चों के हार्ट तक पहुंचता है। परंतु कभी-कभी होता क्या है कि बाहर की नाड़ तो निकल जाती है, पर अंदर की नाड़ को सूखने में थोड़ा टाइम लगता है, तो पेट के मसल के बीच में से थोड़ी सी जगह बच जाती है। अब यह पेट के बीच में जो जगह बची है, वहां से पेट की चर्बी, पेट के इंटेस्टिन का भाग, जैसे ही बच्चा रोता है या पेट फूलता है तो वहां से बाहर दिखता है। इस वजह से यह नाभि की जो ऊपर की चमड़ी होती है वह बहुत पतली होती है, जिस वजह से यह फूलने लगती है, जो देखने में थोड़ा अजीब दिखता है और इसे हम umbilical hernia कहते हैं। अब umbilical hernia को ठीक कैसे करें? बच्चा जब छह महीने के बाद बैठने लगे तो पेट के मसल अपने आप धीरे धीरे टाइट होने लगते हैं और बीच में जो जगह होती है वह धीरे धीरे भरने लगती है। तो छह से बारह महीने के बीच में मसल टाइट हो जाता है और यह जगह जो बची है वह अपने आप ठीक हो जाती है। तो मोस्टली 99 परसेंट लोगों का एक से डेढ़ साल तक या उसके अंदर umbilical hernia अपने आप ठीक हो जाता है। कई लोग बताते हैं कि इसके ऊपर कोई मलहम या ट्यूब लगाओ या तो कोई इस पर ऑइंटमेंट लगाओ तो ये ठीक हो जाएगा। कुछ लोग बोलेंगे कि इस पर एक रुपए का सिक्का लगाकर ऊपर एक पट्टी बांध दीजिए तो ये जल्दी ठीक हो जाएगा, पर यह इतना जल्दी ठीक नहीं होता है। आप कितनी भी तरीके आजमा लीजिए, यह ऐसे ठीक नहीं होगा। इससे बच्चा और डिस्कम्फर्ट महसूस करेगा और यह बच्चा ज्यादा रोएगा। इसको फीडिंग के बाद 15 से 20 मिनट तक अपने कंधे पर सुला के रखिए, पीठ के पीछे थपथपाइए। बच्चों को गैस की प्रॉब्लम हो सकती है जो कम हो जाएगी और हर्निया जल्दी ठीक हो जाएगा। ऐसी ही जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.